दुनिया भर में चल रही कोरोना महामारी को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश में lockdown घोषित किया है। lockdown लगाए जाने के बाद भी देश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 33,300 के पार हो चुका है। वहीं 1080 से ज़्यादा लोग कोरोना वायरस से अपनी जान गंवा चुके हैं। देश की मौजूदा स्थिति देखें तो भी संक्रमितों का आंकड़ा लगातार बढ़ते हुए देखा जा रहा है। पहले जहां 14 अप्रैल तक lockdown लगाया गया था, उसके बाद स्थिति को देखते हुए इस lockdown को 3 मई तक बढ़ा दिया गया। 3 मई करीब है और लोगों को lockdown खुलने का इंतजार है, लेकिन मौजूदा स्थिति को देखते हुए सरकार lockdown हटाती है या नहीं, ये अभी तय नहीं हुआ है। अगर lockdown खुल भी जाता है तो उसके बाद कैसा माहौल होगा, ये एक सोचने वाली बात है। lockdown खुलने के बाद होने वाली Situation के कुछ पॉइंट्स निकलकर सामने आते हैं। जिस तरह गवर्नमेंट ने सभी स्टेट और डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री को सील कर रखा है, क्या lockdown खुलने के बाद भी ये सील रहेंगी? साथ ही ये कि गवर्नमेंट lockdown खुलने पर उस डिस्ट्रिक्ट का 15 दिन का रिकॉर्ड चेक करेगी। अगर इन 15 दिनों में कोई पॉजिटिव सामने आया होगा तो ये डिस्ट्रिक्ट फिलहाल की तरह ही lockdown रहेगी। एक सोच ये भी है कि पिछले एक महीने में अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में 10 से कम केस हुए होंगे तो क्या उन जगहों को छोड़कर जहां कोविड नाइन्टीन के पेशेंट पाए गए हैं, उस डिस्ट्रिक्ट की बाकी जगह खोल दी जाएगी। कोविड नाइन्टीन के केसेस में कुछ डिस्ट्रिक्ट और स्टेट्स ऐसे हैं जहां एक भी कोरोना पॉजिटिव मरीज नहीं पाया गया है, तो क्या गवर्नमेंट इन ज़िलों को lockdown से मुक्त कर देगी? पहली बात तो ये है कि 3 मई को देश में lockdown खत्म होगा या नहीं, इस पर अभी असमंजस बना हुआ है। प्रधानमंत्री ने अब तक सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से जो बातचीत की है, उसमें यही सलाह सामने आई है कि lockdown की अवधि को अभी और बढ़ाया जाना चाहिए। इसलिए ये तय नहीं है कि देश में lockdown 3 मई को खत्म होगा या नहीं। lockdown खुलने के बाद क्या स्थिति होती है, क्या डिसीजन लिए जा सकते हैं, वो हमने आपके सामने रखे। आगे जो भी स्थिति बनती है या जो भी निर्णय लिया जाता है वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। सभी चीज़ें जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए घमासान dot com. Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.